हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू दू मैं चानल और आज मैंने बनाया यह फ्लावर वाला छोटा सताल पोश टी कोस्टर की तरह भी उच कर सकते हो तेरा नंबर की हुक साइज है क्योंकि पतला सा उल लिया है तूपले उल है इसलिए मैंने दो लियर में लिया है अगर आप स पूल बनाते है तो इस तरह से स्टार्ट करते हैं दस राउंड मैंने पहले अपने उमली के उपर ले लिया है और आगे की साइड से आप हूक डालके जो धागा है उसको निकालके सिंगल कुश्या बना दीजेगा जैसे हम सिंगल कुश्या बनाते ठीक है तो इसी तरह से पूरे राउंड पर एक-एक सिंगल कुश्या बनानी है आपने अगर ऑब्सर किया है द्यान से किसी फ्लावर फूल को देखा है गुलाब के फूल को भी ले लीजे तो बीच में जो उसका सेंटर पार्ट होता है उसमें जहां से कलिया निकलती है एक-एक जो पंखुडिया उसमें से गोल होता है तो उसी के हिसाब से उसी को ध्यान में देकर यह फ्लावर बनाया जाता है तो मैंने सोचा यह डिजाइन भी आपके साथ शेयर करो कि आप लोग को यह भी पता चले कि इस तरह के फ्लावर कैसे बनते तो देखिए यह पीचे के साइड से इस तरह से ग यह तक आपकी 6 ते साथ जो क्रोशिया है सिंगल स्टीच है वह नियू भन जाते तब तक आपको बना सकते हैं वो डिपेंड करते हैं आपढ़ा shrinking बनाना है ऑर जो लास्ट उत पंकोडियों की यह एक इत्स बना रही है टीक है आपकी 여unt impo таफ लिए मेंए जाए ivत कि पंकोड़ियों वाला बना सकते हो अब हर एक स्टीच में आपको इस तरह से पहले एक सिंगल क्रोशिया उसके बाद तीन डबल क्रोशिया क्यूंकि छोटी वाली पंखुडी बना रहे हैं स्टार्टी वाली है तो तीन डबल क्रोशिया और फिर एक इस तरह से सिंगल क्रोश्या तो सिंगल क्रोश्या तीन डबल क्रोश्या सिंगल क्रोश्या और स्लिप स्टीच के साथ आगे वाले स्टीच में इसको अटाच करेंगे तो एक छूटी वाली पंखुडी बन जाएगी अब उसी में फिर से आपको एक चैन देके तीन डबल क्रोश्या बनानी क्योंकि पहली थो हमने सिंगल स्टीच बना दी थी वहाँ पर तीन डबल क्रोश्या और फिर चौथा वाला है वो स्लीप नॉट लगाना है वहाँ पर बस यह देखें इस तरह से फिर इसको अटाच करेंगे आगे वाले स्टीच में स्लीप नॉट के साथ यह सिंगल क्रोश्या के साथ तो एक छोटी चोटी पंखुड़िया बनेंगी तो टोटल मैंने यहां पर छे पंखुड़िया बनाई है यह पीचे की साइड से कुछ इस तरह से दिखेगा और यह फ् तो ठीक है जिनको नहीं पता तो उनकी लिए यह डिजाइन मैं बना रही हूं उसके बाद सेकंड लियर बनाएंगे तीन चैन और हर लियर के साथ आपको पहले एक राउंड बनाना होता है लूप बनाने होते जिसमें हमारी पंखुड़िया अट्याच होनी है तो तीन तीन चैन की एक एक लूप बनाना है और हर दो पंखुड़ियों के बीच में जहां से हमने सिंगल कुरूश्या के साथ अट्याच किया था बस उसी वाले स्टीच पे आपको इसको सिंगल कुरूश्या के साथ लूप को अट्याच करना है इस तरह से थोड़ा ध्यान देके बनाना पड़ता है क्योंकि डबल लेयर के साथ बना रहे हो यह दिखिए है छे मेने यह आपर लूप बना दिया है अब इसके बाद इनी छे लूप मों में हमारी छे पंखुड़िया बनेंगी जो पहले वाली पंखुड़ियों का जो राउंड है उ इसलिए जो डबल क्रोश्या की संख्या है वह भी थोड़ी जाद आएगी तो पहले हम सिंगल क्रोश्या के साथ स्टार्ट करेंगे एक चैन फिर उसके बाद डबल क्रोश्या एक यह दो पर तीन चार पांच और यह चे चे डबल क्रोश्या और फिर एक सिंगल क्रोश्या तो एक सिंगल क्रोश्या छे डबल क्रोश्या फिर एक सिंगल क्रोश्या पहले इसमें हमने तीन डबल क्रोश्या लिये ते इसमें हमने छे डबल क्रोश्या लिये तो तीन डबल क्रोश्या हमने आ पर एक्स्टा आड़ कर दिये ए फिर आपको इट चे डबल क्रॉश्य बनानी है एप इस चे डबल क्रॉश्य के बाद एक सिंगल क्रॉश्य तो इस तरह से अपका जो पंखोडियों का शेप है वह अपने आप बनता जाएंगा पहले सिंगल क्रूश्य उसके बाद छे डबल क्रूश्य एक दो तीन चार पाच और छे और उसके बाद एक सिंगल क्रूश्य तो यह दीखें एक पंखुडी थोड़ी हलके सी बड़ी साइज में बन जाएंगी तो मैंने पूरा राउंड छे पंखुडियों को बना दिया है अब इसके बाद थर्ड वाला राउंड है आप अपने अकॉर्डिंग जितना फ्लावर बड़ा चाहिए उतने लियर से इसमें एक्स्रा आड़ कर सकते हो और इसमें ऐसे भी होता है कि आप पहले इसमें छे पंखुडिया बनाएं फिर साथ बनाएं फिर आड़ बनाएं तो जिसे लूप आपको इसमें एक्स्रा आड़ करने ठीक है बाकी पैटर्न जो डबल क्रोश्या की संख्या वो इतनी रखिएगा बस अगर एक आजी पंखुडिया आपको एक्स्रा आड़ करनी है तो डबल क्रोश्या जो लूप से उनको बढ़ा दीजेगा अब लास्ट वा पर और उसको तीन बाद निकालते हैं ठीक है तो उसके बाद तीन चैन सरी दो चैन और पहली वाली चैन में से इस तरह से निकालेंगे जो आगे वाला पैटर्न है फिर ट्रिपल क्रोश्या कि दो ट्रिपल क्रोश्या इस तरह से फिर तीन डबल क्रोश्या एक यह दूसरी और फिर तीसरी इसके बाद एक सिंगल क्रोश्या तो हमने एक सिंगल क्रोश्या तीन डबल क्रोश्या दो ट्रिपल क्रोश्या फिर दो डब ट्रिपल क्रोश्या और फिर तीन डबल क्रोश्या और वन स्टीच तो इसी तरह से पैटरन है फिर से बता देती हूं एक ये दो और ये तीन डबल क्रोश्या उसके बाद हमारी दो ट्रिपल क्रोश्या हैंगी दो राउंड लेंगे हुक और स्टीच में से निकालना है इसके बाद आपको और दो ट्रिपल कुरिशा बनानी है दो बार हो पर राउंड लेंगे और तीन बार इसमें से निकालेंगे इस तरह से दो ट्रिपल कुरिशा के बाद आपको तीन डबल कुरिशा बनानी है एक यह दो और यह तीन तीन डबल क के बाद एक सिंगल कुरिया है यह हमारी पड़ी पंखुडिया बन गई इसी को पैटन को फॉलो करके आपको बाकी की चार पंखुड़या बनानी है यह दिखिए तीन लियर बनाएं मैंने आपे फ्लावर के जो एकस्टा दागाय कट करने के बाद उसको इस तरह से हुक के मद सी डिजाइन है बहुत प्यारी है इसके बाद ग्रीन कलर का धागा यहां पे मैंने लिया है इसको भी दो लियर के साथ लिया है क्योंकि टूपले वूल है नॉट लगाके जहां पर अभी हमने दो चैन वाला हर लुप के उपर बनाया था तो वहां पर अटाच करेंगे तो नेक्स्ट वाला पाटन है उसको बनाने के लिए अभी हर दो पंखुडियों को हमें जॉइन करना है इस तरह से चैन के मदद से तो नॉर्मली हमारे यहां पे मैंने 10 चैन बनाई है और आगे वाली स्टीच में जो आगे वाला पंखुडियों का जो सेंटर पॉइंट था उ बारा बारा चैन बनाई है मैंने वह डिपेंड करता है कि कि इतना डील आ और कि टाइट बना रहे है आप बहुत टाइट मत बना दीजे या बहुत डीला मत बनाई एक एप्रोप्येट चैन की संक्या से बनाई यह गा तो उस वजह से जो लूख है वाइनल वह अच्छी तर खीची कीची से दिखेगी वह प्रॉपर सेट नहीं हो पाएगी तो वह अपने अकॉर्डिंग क्यों कि आप अधीला हाथ है आप टाइट बनाते हैं वह डिपेंड करता है ठीक है वह अपने हिसाब से थोड़ा बहुत चेंजे कर सकते हो हर पैटन में हर डिजाइन में अभी जो चैन है उसमें हमें हर एक चैन में एक डबल क्रॉश्य बनाना है जिस वज़े से जो फ्लावर का शेप है वह प्रॉपर ले पाएगा तो इस तरह से आप हर एक स्टीच में जो चैन है उसमें बस एक डबल क्रॉश्य बना दीजिएगा इस तरह से तो बारा चैन बनाई थी हमने तो यहाँ पर बारा डबल क्रुश्या बनेंगे यह पूरा complete हो गया अब इसके बाद वाइट कलर के उल के साथ हम स्टार्ट करेंगे इसमें आपको बस नॉट लगा दीजिएगा और चोटा सा थालपोश बना रहे हैं इसलिए सिंपल सा पैटर्न यहाँ पर बना रही हूं है इसको आप और भी बड़ा बना सकते हो हर लेयर को complete कर सकते मैं इसका पार्ट जो flower मैं बनाना चाहती थी पर सोचा कि इसके साथ अगर आप डिजाइन बनाना चाहते हो या कोई भी थालपोश बनाना चाहते हो तो तो अटाज करके पांच चैन बनानी है फिर दो स्टीचे स्किप करके थर्ड वाले में अटाज करना है फिर से यहां पर दो छोड़ देंगे और तीसरे वाले स्टीच में इसको अटाज करेंगे एक दो तीन चार पांच चैन और फिर दो छोड़ के तीसरे वाले में इसको कर देना है अगर आपने यहां तक वीडियो देख लिया है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा अगर कोई भी राउंड कुछ भी पैटन नहीं समझ मैं तो भी वह पूछ सकते हैं यहां पर एंड होने के बाद जब भी आप इस तरह का पैटन बनाते हो तो मैंने पहले बता चुक करेंगे इस तरह से बनेगा फिर छे जैन उसके बाद आगे वाली लूप में हम सिंगल कुरुशा के साथ अट्याज करेंगे तो इसी तरह से आपको पूरा राउंड कंप्लीट कर देना है अब इसका थर्ड राउंड हमने सेम इसी तरह से बनाया है बस पहले पांच चैन ब बनाई और इस वाले में लास्ट में साथ चैन बनाई पाटन सेम बनाया है अब दागे को हम उसी तरह से सेंटर तक लाएंगे क्योंकि आगे वाले लूप बनाने हैं तो पहली क्योंकि साथ चैन का है तो नौर्मिले आपको चार स्टीचर्स लेनी पड़ेंगी सेंटर तक बनाने कि लिए 3 यह 4 टीक है उसके बाद आपको बनानी है तीन 5 और 6 पाँच उसमें एटाजन justice करनी तो यहां पर पैटल फोड़ा सी बनानी ऊबbus inea है एक जोटा बनेगा एकन लूबण बने अब लूब ड़िए तो पहला चेंग लूब maintained सेकेंड वाला आठ चैन का लूप बनेगा तो यहां पर मैंने 8 चैन बनाई है और 8 अटाच किया है तो पहले 6 बनाई यह फिर 8 बनाई तो एक छोटा बड़ा बनेगा उसके बाद फिर से आपको 6 चैन बनानी है और फिर आगे वाले बना लूप में अटाच करनी है सिंगल दो तीन चार पांट छे साथ आठ और आगे वाले स्टिच में अटाच करनी है फिर एक दो तीन चार पांच शे उसको आगे में अटाच करनी है तो 6,8,6,8,6,8 तो इस तरह से आपको लूप बनाने एक बड़ा एक छोटा एक बड़ा छोटा चोटा तो रौंड ऐसे कंप् अब इसके बाद जो नेक्स्ट वाला राउंड है वह हम स्टार्ट करेंगे ग्रीन कलर के दागे के साथ जो हमने पहले यूज किया था तो यहां पे मैं अटाच करूंगी जो छोटा वाला लूप है उस पे यह देखिए इस तरह से सिंगल करूशय के साथ सिंगल स्टीच के साथ इसको मैंने हाप टाच कर दिया है अब जो बड़ा वाला लूप है आठ चैन का उस पे हमें बस डबल करूशय बनानी है इस तरह से एक फिर दो तीन चार पांच छे डबल करूशय बनाएंगे परहले एक साइड से ठीक है इसके बाद आपको यहां पर एक दो तीन चैन तीन चैन वाला बनानी है उसके बाद फिर डायरिक दूसरी साइड से उसी तरह से छे डबल करूशय बनानी है यह दो फिर यह तीन और फिर यह चार पांच और यह चे डबल करूशय तीन चे डबल करूशय इसको अटाच करेंगे स्लीप स्टीच के साथ जो छे चैन का हमने लूप बनाया था वह उस पर यह दिखे तो अपर तरीके से यह बैट गई इसके बाद आपको डबल करूशय बनानी है जो आठ चैन वाला बनानी है लूप है उसके ऊपर तो उसी तरह से छे डबल करूशय इस साइड से बनाएंगे पहले यह देखे एक फिर दो फिर तीन चार पांच और यह चे सिक्स डबल करूशय बना दीए फिर एक दो तीन चैन बनाईएगा और उसी तरह से आप दूसरी साइड से भी छे सिक्स डबल करूशय बनाईएगा दो यह तीन और चार पांच और चे जो चे शिक्स चैन वाला लूप है उसमें आप सिंगल करूशय के साथ इसको अटाच कीजिएगा इसी तरह से आपको पार्टन और डिजाइन बनानी है और बस ट्राइक कीजिएगा बताईएगा कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दिएगा सेंपल सी और खूपसुरा सा बाटन है चोटा सा है पट प्यारा सा है एंड थैंक त्योग्टी लाइक का इस गच्छी लगी तो प्लीज अर फैंड वन प्लीज राद श्छी म्हाईगा बड़ें ट्राइक के अरची लगी तो यजल कूछा उर टो विवाच्वी दो हैं।